Hello dear students, welcome in ePaathshala channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Soil Mechanics सब्जेक्ट का एक न्यूमेरिकल SSCJE exam में पूछा गया है 2010 में 15 मार्क्स में। इससे पहले हमने चार क्वेश्चन किए हैं इफेक्टिव स्ट्रेस टॉपिक से related. Question number 5, the following properties of soil were determined by performing test on clay sample. Clay sample पर टेस्ट किया गया है और कुछ प्रॉपर्टीज़ को डिटरमाइन किया। फर्स्ट है नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट या नेचुरल वाटर कंटेंट 25% है। लिक्विड लिमिट क्ले सैंपल की 32% और plastic limit 24%। Diameter of 60% size 0.006 mm, diameter of 10% size 0.006 mm। Calculate the liquidity coefficient, uniformity coefficient and relative consistency. Simple question है। पहले हम क्वेश्चन में जो टर्म्स दिए गए उनको समझ लेते हैं। नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट तो सॉइल का नेचुरल स्टेट में जो वाटर कंटेंट होगा वो होगा। लिक्विड लिमिट और प्लास्टिक लिमिट हम समझते हैं एक ग्राफ से। एक्स एक्सिस पर वाटर कंटेंट, वाई एक्सिस पर volume of soil, volume of soil. Soil में जब अधिक वाटर हम मिला देते हैं तो सॉइल फ्लो होने लगती है, सॉइल लिक्विड जैसा बिहेव करती है। तो मान लेते हैं ये जो पॉइंट है यहाँ पर हमने जो वाटर मिलाया है, ये इतना वाटर हमने मिलाया है सॉइल में, और ये वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम और ये वाटर कंटेंट है। तो इस पर सॉइल फ्लो होने लगी, ठीक है। अब जब वाटर हम कम करेंगे तो सॉइल की स्टेट चेंज होगी। जब सॉइल फ्लो हो रही तो उस स्टेट को हम कहेंगे लिक्विड स्टेट। फिर हमने जब वाटर कम किया तो वो स्टेट चेंज करेगी सॉइल और लिक्विड स्टेट से प्लास्टिक स्टेट में आ जाएगी, जहाँ पर कि सॉइल प्लास्टिक मटेरियल की तरह बिहेव करेगी। अगेन हम वाटर कंटेंट कम करेंगे तो सॉइल प्लास्टिक स्टेट से चेंज होकर सेमी सॉलिड स्टेट में आएगी, सेमी सॉलिड स्टेट। तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि जो वाटर कंटेंट हम कम करते हैं तो उसका सॉइल का वॉल्यूम भी कम हो रहा है। लेकिन अब जब हम वाटर कंटेंट कम करते जाएंगे तो सेमी सॉलिड स्टेट से जो सॉइल है वो सॉलिड स्टेट में आएगी, बट जो वॉल्यूम ऑफ सॉइल है, सॉइल का वॉल्यूम वो अब कम नहीं होगा, क्योंकि जो वाटर कंटेंट हम कम कर रहे हैं वो सॉइल के वॉइड्स में जो वाटर कंटेंट वो कम हो रहा है। तो सॉइल के यदि वॉइड्स में वाटर कंटेंट कम होगा तो उस वाटर की जगह एयर आ जाएगी, ठीक है। तो ये चार स्टेट हो गई है। तो चार स्टेट है तो यहाँ पर पहली स्टेट लिक्विड स्टेट है। यहाँ से जब सॉइल चेंज होती है प्लास्टिक स्टेट में तो एक लिमिट आएगी यहाँ पर, ठीक है। जब सॉइल लिक्विड स्टेट से प्लास्टिक स्टेट में चेंज होगी तो इस लिमिट को हम कहते हैं लिक्विड लिमिट। सिंपल है, लिक्विड लिमिट। नेक्स्ट, जब सॉइल प्लास्टिक स्टेट से सेमी सॉलिड स्टेट में चेंज होगी तो इस लिमिट को हम कहेंगे प्लास्टिक लिमिट।
इस वाटर कंटेंट को हम क्या कहेंगे, प्लास्टिक लिमिट। नेक्स्ट, जब सॉइल सेमी सॉलिड स्टेट से सॉलिड स्टेट में चेंज हो रही है तो ये लिमिट कहलाएगी श्रिंकेज लिमिट। ये तीन लिमिट है, ये वाटर कंटेंट को रिप्रेजेंट करती है। लिक्विड लिमिट, वह वाटर कंटेंट जब सॉइल लिक्विड स्टेट से प्लास्टिक स्टेट में चेंज हो रहा है तो उसको हम कहेंगे लिक्विड लिमिट। और similarly plastic limit and shrinkage limit. Shrinkage limit में एक क्वेश्चन यहाँ पर ये बन जाता है कि जो वॉल्यूम ऑफ सॉइल है वो चेंज नहीं होता है श्रिंकेज लिमिट से। यहाँ पर अगर हम देखेंगे श्रिंकेज लिमिट के बाद में जो वाटर कंटेंट है वो हम कम कर रहे हैं, लेकिन सॉइल का वॉल्यूम चेंज नहीं होता है। क्यों नहीं चेंज होता है? क्योंकि जो वाटर कंटेंट हम कम करेंगे वो सॉइल के वॉइड्स में जो है, सॉइल के जो पोर्स में जो वाटर कंटेंट है वो कम हो रहा है, तो उसकी जगह एयर आ जाती है। तो लिक्विड लिमिट, प्लास्टिक लिमिट हमने समझ लिया है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में पहले आपको पूछा है calculate the liquid liquidity coefficient. ठीक है, एग्जाम में आपको डायरेक्ट इसके बाद क्या करना है, जैसे एग्जाम में ये तो मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया, एग्जाम में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन में आपको जो पूछा है, जैसे Liquidity coefficient पूछा है, तो इसका फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए Liquidity coefficient का। इसको लिक्विडिटी इंडेक्स भी कहते हैं, लिक्विडिटी इंडेक्स। इसका फॉर्मूला होता है नेचुरल वाटर कंटेंट, ये नेचुरल वाटर कंटेंट है, ये water content at liquid limit और ये water content at plastic limit. तो लिक्विडिटी इंडेक्स या Liquidity coefficient का फार्मूला होता है natural water content minus water content at plastic limit divided by plasticity index. और प्लास्टिसिटी इंडेक्स का फार्मूला होगा water content at liquid limit minus water content at plastic limit. अब इनकी वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है। Natural water content twenty five percent minus twenty four divided by thirty two minus twenty four, तो ये कितना होगा पॉइंट वन टू फाइव। तो एक आंसर ये हो गया हमारा पॉइंट वन टू फाइव। नेक्स्ट आपको पूछा है Uniformity coefficient. Uniformity coefficient इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम सी यू से। फॉर्मूला होता है D sixty by D ten. D sixty यहाँ पर आपको गिवन है, डायमीटर ऑफ सिक्सटी परसेंट साइज कितना है point zero zero six divided by D ten भी कितना है पॉइंट जीरो जीरो सिक्स। तो यहाँ से सी यू कितना होगा वन। सेकेंड आंसर हमारा ये है। थर्ड आपको क्वेश्चन में पूछा है रिलेटिव कंसिस्टेंसी।
रिलेटिव कंसिस्टेंसी, या इसको हम कहते हैं कंसिस्टेंसी इंडेक्स और कंसिस्टेंसी इंडेक्स। इसका फॉर्मूला होता है water content at liquid limit minus natural water content divided by water content at liquid limit minus water content at plastic limit. Liquid limit पे वाटर कंटेंट कितना है? 32%, नेचुरल है 25%, 32 माइनस 24, तो इसको सॉल्व करेंगे ये कितना होगा? 0.875। तो ये तीन आंसर आपको पूछे गए थे क्वेश्चन में, liquidity coefficient 0.125, uniformity coefficient 1 और रिलेटिव कंसिस्टेंसी कितनी है? 0.875। अब यहाँ पर आप क्रॉस चेक कर सकते हो आंसर को, लिक्विडिटी इंडेक्स और consistency index. Liquidity index I L plus consistency index, इन दोनों को ऐड करते हैं तो 1 आना चाहिए, ठीक है। तो आपकी लिक्विडिटी इंडेक्स कितनी है? 0.125 प्लस कंसिस्टेंसी इंडेक्स 0.875, तो ये 1 होना चाहिए, ठीक है। इसको ऐड करेंगे तो 1 होगा, तो ये आपका आंसर करेक्ट है। आप इसको प्रूफ भी कर सकते हो। L H S liquidity index का फॉर्मूला क्या होता है? Water content minus water content at plastic limit divided by water content at liquid limit minus water content plastic limit plus consistency index का फार्मूला होता है water content at liquid limit minus natural water content divided by W L minus W P, W L minus W P, ठीक है। कॉमन ले लेंगे, एल एच एस होगा ये, एल सी एम होगा W minus W P plus W L minus W, W से डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा, तो ये होगा W L minus W P divided by W L minus W P, ये कैंसिल होगा तो कितना आएगा? 1। तो ये हम प्रूव भी कर सकते हैं, यहाँ पर डेरिवेशन है सिंपल, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपको लिक्विडिटी इंडेक्स और रिलेटिव कंसिस्टेंसी या कंसिस्टेंसी इंडेक्स और Uniformity coefficient, Uniformity coefficient यहाँ पर एक आप याद रख सकते हो data, C U greater than 4, इसका मतलब जो सॉइल है वो well graded, well graded gravel कहेंगे उसको हम। यदि सी यू की वैल्यू 4 से ज़्यादा है तो जो ग्रेवल है वो क्या होगा? वेल ग्रेडेड, उसमें ग्रेडिंग अच्छी ग्रेडिंग है। सी you greater than 6 है, तो वेल ग्रेडेड सैंड होगा, जो सैंड है वो वेल ग्रेडेड है, और यदि इससे कम वैल्यू है तो वो पुअर ग्रेडेड होगी या uniform grade soil graded soil होगी। यहाँ पर सी यू की वैल्यू क्या है, वन है। तो ये जो सॉइल है ये वेल ग्रेडेड नहीं है, ये पुअरली ग्रेडेड होगी या यूनिफॉर्मली ग्रेडेड। ठीक है, question number five simple question है, ये आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी पूछा जा सकता है इस टाइप का क्वेश्चन, सेमेस्टर एग्जाम जो होती है, और SSCJE में भी आपको इसी टाइप का क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हो, यदि आपको कुछ डाउट है वीडियो में तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल सके। Thank you for watching.